हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे YouTube channel India old age में। देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैं आपको जैन धर्म का पतन क्यों हुआ इसके बारे में बताऊंगी। तो जैन धर्म से संबंधित काफ़ी कुछ हमने पहले वाले वीडियोज़ में पढ़ लिया है, तो उनको आप देखिएगा, पढ़िएगा। सारे जो भी मटेरियल हमने आपको जैन धर्म से संबंधित बताया है वो सारा का सारा एग्ज़ाम में आने के लायक है, इसलिए आप अच्छे से परीक्षा की तैयारी के हिसाब से हमारे वीडियोज़ को देखिएगा। तो चलिए हम चलते हैं आज जैन धर्म का पतन क्यों हुआ के बारे में जानते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, जैन धर्म का पतन क्यों हुआ, तो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि भाई इतना बड़ा धर्म था, इतना अच्छा धर्म था, फिर भी इस धर्म में इतना ऐसा क्या हो गया कि धर्म का पतन हुआ। तो जैन धर्म भारत भूमि में जन्मा एक महत्वपूर्ण धर्म था। महावीर स्वामी के जीवन काल में इस धर्म का अच्छा प्रचार प्रसार हुआ था और उनकी मृत्यु के बाद भी कुछ दिनों तक यह जैन धर्म चलता रहा, किंतु कालांतर में उनके अनुयायियों की संख्या सीमित हो गई और धीरे धीरे यह जो जैन धर्म है यह कुछ ही क्षेत्र में रह गया। तो देखिए हम जैन धर्म के पतन के बारे में पढ़ते हैं। तो जैन धर्म के पतन के जो कारण हैं वो निम्नलिखित थे। देखिए सबसे पहले है सिद्धांतों की कठोरता, ठीक है। तो जैन धर्म में जो सिद्धांत हुए हैं, जो सिद्धांत बताए गए हैं, जो शिक्षाएं बताई गई हैं, उनके बारे में हमने पहले बता दिया आप लोगों को, उस उनके बारे में आप पहले वाले वीडियोस को देखिएगा। तो सिद्धांत है वो बहुत ज़्यादा कठोर थे। तो जैसे पंच महाव्रत थे, तो होने को तो पंच महाव्रत जैसे भाई लगते तो देखने में तो इजी से ही है, लेकिन उनको यदि अपन नियमित जीवन में यदि अपनाएं तो वो बहुत बड़े क्या थे, कठोर थे उनके नियम। जैसे सत्य है, अहिंसा है, अस्तेय है, अपरिग्रह है, ब्रह्मचर्य है, ये सो देखने में, सुनने में, पढ़ने में तो बहुत इजी लगते हैं, लेकिन एक्चुअल में यदि आप इनको रियल में यदि जीवन में अपनाओगे तो ये बहुत ज़्यादा कठिन थे, जिसके कारण जैन धर्म है वह उसका मतलब जैन धर्म में पतन स्टार्ट हुआ था। तो सिद्धांतों की कठोरता, इस धर्म के सिद्धांत अत्यंत कठोर थे जिनका सर्वसाधारण लोग सुगमतापूर्वक पालन नहीं कर सकते थे। जैसे कि अहिंसा का कठोर सिद्धांत सभी नहीं अपना सकते थे, कठोर तप करके सभी शारीरिक कष्टों को सहन नहीं कर सकते थे, ठीक है। तो सिद्धांतों की कठोरता बहुत ज़्यादा थी जैन धर्म में। दूसरा है राजकीय आश्रय का अभाव। तो देखिए प्रारंभ में तो जैन धर्म को जो राजकीय शासक है उन्होंने खूब अच्छे से क्या दिया था, मतलब प्रश्रय दिया था, आश्रय दिया था, लेकिन अंत तक अंत तक जाते जाते क्या है कि जैन धर्म को इतना ज़्यादा आश्रय नहीं मिला जितना बौद्ध धर्म को मिला था। जैसे अशोक है, कनिष्क है आदि जैसे अनेक महान नरेश हुए, उन्होंने बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में अपना जी जान लगा दी थी। लेकिन जैन धर्म को ऐसे किसी भी महान नरेश का सहयोग नहीं मिला। जैन धर्म के पतन का प्रमुख कारण यही था कि इस धर्म को राजकीय आश्रय कम मिला था। अब देखिए अगला आता है अहिंसा। तो जैन धर्म के पतन का एक प्रमुख कारण उसके द्वारा प्रतिपादित अहिंसा का अव्यवहारिक स्वरूप था। जिस रूप में अहिंसा के प्रतिपालन का विचार प्रस्तुत किया गया था, उसका पालन जनसाधारण के लिए कठिन था। तो जैन धर्म क्या कहता है कि भाई यदि चींटी आपके पैर के नीचे आ गई तो वो भी एक तरह से हिंसा हो गई, तो ऐसे थोड़ी होता है। तो जैन धर्म है उसने अहिंसा के पालन पर बहुत ज़्यादा जोर दिया था। उससे क्या हुआ कि कृषि प्रधान भारतीय जनता जैन धर्म के प्रति उदासीन होने लगी। मतलब कैसे? क्योंकि भाई भारत है, उसकी सेवेंटी परसेंट जो जनता है वो क्या है, कृषि कार्य करती है। तो उसमें जैसे अपन कृषि का काम करेंगे तो पशुओं का भी सहयोग, पशुओं का सहयोग भी लेना पड़ेगा। और तो लगता है कि भाई जैन धर्म में ऐसा लगता है कि पशुओं को आप यातना दे रहे हो, या फिर किसान काम कर रहा है, बहुत ज़्यादा वो परेशान हो रहा है, तो इसको भी जैन धर्म ने क्या कहा, अहिंसा, सॉरी हिंसा का नाम दिया। तो मतलब जैन धर्म है वो कृषि को सही नहीं मानता, कृषि के प्रति ये जैन धर्म है ये उदासीन है, इसलिए जैन धर्म है वह ग्रामीण क्षेत्र में नहीं फल पाया और ये केवल और केवल नगरों में, शहरों में ही, और वो भी व्यापारी वर्ग के लोग ही इसके प्रति आकर्षित रहे। और फिर अगला जो जैन धर्म के पतन का कारण है वह है कठोर तपस्या। तो जैन धर्म में व्रत, काया क्लेश, त्याग, अनशन, केश कुंचन, वस्त्र त्याग, अपरिग्रहण आदि के अनुसरण पर जोर दिया गया है। किंतु सामान्य जो गृहस्थ व्यक्ति है वो इस प्रकार का तपस्वी जीवन नहीं जी सकता। ठीक है, तो कठोर तपस्या। संघ का संगठन, जैन संघों की संगठनात्मक व्यवस्था राजतंत्रात्मक थी। उसमें धर्माचार्यों और सामान्य सदस्यों के विचारों तथा इच्छाओं की अवहेलना होती थी, जिसके फलस्वरूप सामान्य जनता की अभिरुचि जैन धर्म में कम हो गई। फिर अगला आता है प्रचारकों की कमजोर भूमिका। तो देखिए स्टूडेंट्स, किसी भी धर्म के प्रचार में उसके प्रचारकों की अहम भूमिका होती है। ठीक है, तो जैन धर्म में बाद में अच्छे धर्म प्रचारकों का अभाव हो गया था। पहले सही चल रहा था, लेकिन अंत में क्या होता है कि जैन धर्म के जो प्रचार प्रसार का जब टाइम आता है, समय आता है, तो धर्म प्रचारकों का अभाव हो गया था तथा जैन धर्म के प्रसार का मार्ग अवरुद्ध हो गया था। प्रचार के लिए सतत संगठित प्रयत्न नहीं हुए, जिससे जैन धर्म भारत तक ही सीमित रह गया, अर्थात विदेशों में नहीं फैल पाया। अगला आता है भेदभाव की भावना। तो महावीर स्वामी ने जैन धर्म के द्वार सभी जातियों तथा धर्मों के लिए खोल रखे थे, लेकिन महावीर स्वामी के बाद में भेदभाव की भावना विकसित हो गई थी, जिसके कारण जैन धर्म का पतन स्वाभाविक हो गया। जैन धर्म में विभाजन। तो देखिए, हमने आपको पहले भी बताया है कि जैन धर्म है वह दो शाखाओं में विभक्त हो गया था, दो संप्रदायों में, वर्गों में विभक्त हो गया था। तो जो पहली जो जैन सभा हुई थी तीन सौ ईसा पूर्व में, उसमें क्या होता है कि ये जो दिगंबर और श्वेतांबर दो संप्रदाय जैन धर्म में बट गए थे, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि महावीर स्वामी की मृत्यु के बाद जैन धर्म दो संप्रदायों में बट गया था, दिगंबर और श्वेतांबर। इन वर्गों में मतभेद के चलते इस धर्म के बचे कुचे अवशेष भी नष्ट हो गए थे। मुसलमान शासकों का शासन। तो क्या होता है कि मुसलमान शासकों ने भारत पर आक्रमण किया तथा विजय हासिल कर जैन मंदिरों की नींव पर मस्जिदों और मकबरों का निर्माण किया। जैसे कि अलाउद्दीन खिलजी ने ऐसे अनेक जैन मंदिरों को धराशायी किया, अधिकांश जैनी तलवार के घाट उतार दिए गए तथा जैन पुस्तकालय नष्ट कर दिए गए। इन सभी कारणों के चलते जैन धर्म का विनाश हो गया। ब्राह्मण धर्म से गहरा मतभेद। तो जैन धर्म का ब्राह्मण धर्म से गहरा विरोध था, ठीक है। क्यों था? क्योंकि पहले जो ब्राह्मण धर्म था उसमें कई कर्मकांड, आडंबर वगैरह आ गए थे, इसलिए जैन धर्म का ब्राह्मण धर्म से गहरा विरोध था तथा ब्राह्मणों ने भी इस धर्म का सदैव विरोध किया। उनके विरोध के कारण जैन धर्म का महत्व समाप्त हो गया। अजयपाल के शासनकाल में जैनियों के मंदिर अपनी गरिमा को पूर्णतया समाप्त कर दिया गया था, ठीक है। तो मतलब कहने का मतलब है कि भाई पहले ब्राह्मण जो धर्म था उसमें बुराइयां थी, उन्हीं में सुधार करने के लिए जैन धर्म आया था, लेकिन जैन धर्म है उसने बहुत ज़्यादा ही विरोध कर दिया था ब्राह्मण धर्म का। और यहाँ के जो भारत के जो लोग बाग हैं वो ज़्यादा ब्राह्मण धर्म को मानने वाले थे, इसलिए ब्राह्मण धर्म जैन धर्म पे हावी हो गया था। ब्राह्मण धर्म में सुधार। ईसा की प्रारंभिक सत्ता में शताब्दी में वैदिक पौराणिक ब्राह्मण धर्म ने अपनी कट्टरपंथी विकृतियों को दूर कर अपने धर्म में सुधार किया। इस वजह से लोगों की रुचि शैव तथा वैष्णव धर्म की ओर बढ़ी। देखिए स्टूडेंट्स, होता क्या है, जैन धर्म आता क्यों है? वो इसलिए आता है कि जो वैदिक धर्म है, ब्राह्मण धर्म है, उनमें बुराइयां आ गई थी, इसलिए देखो हर बुराई का अंत भी होता है। तो जैन धर्म में बहुत ज़्यादा अच्छाइयाँ थी, जिसके कारण लोगों ने उधर अपना रुख बढ़ाया था। लेकिन धीरे धीरे क्या होता है कि जैन धर्म है उसमें भी बुराइयां आने लगी थी और पता ही है ब्राह्मण धर्म में भी लोगों ने सुधार कर लिया था। उनको लग रहा था कि ब्राह्मण धर्म का पतन होगा, इसलिए उन्होंने अपनी विकृतियों को माना, उनको दूर किया, जिस वजह से लोग हैं उनमें शैव और वैष्णव धर्म की ओर प्रवृत्ति बढ़ी और जैन धर्म की ओर उनका रुख है वह थोड़ा अब कम हो गया था। तो धन्यवाद स्टूडेंट्स, आज हमने इस वीडियो में जैन धर्म के पतन के बारे में पढ़ा। आगे हमारे वीडियोस देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।